लोकल variable वो होता है जो function का ही हिस्सा हो local variable वो होता है जो हर function इस्तिमाल कर सकता है देंखीए नाम से लगड़ा है कि local variable वो है जो सिरफ एक function तक ही sinful है जो भी changes उस variable पे उस function के अंदर होगे जैसे ही भाहर आएंगे तो उस variables पे जो भी changes किये गए थे उस function में उस सारे loss हो जाएंगे यादि local variable का the scope होता है वो उसी function तक ही सीमत होता है वो जोiron changes उस function में किये उस variables पे वो changes उस function तक ही सीमत है जैसेड़ आप भार आऊगे जैसे control भार आएगा दुसरे function मी राएगा तो जोबी changes उस local variable पे एक function मी किये थे वो changes दूसरे function में नहीं दिखेंगे अगर मैं चाहता हूँ कि एक variable पे जो भी एक function changes करें वो changes main में भी दिखेंगे और दूसरे function में भी दिखेंगे तो आप सो global define कर लो कैसे होता है यह देखता है अब यह program है छोटा सा दिखेंगे अगर आपने किसी variable को किसी function में define नहीं किया तो वो global ही माना जाता है आपने इस x root 10 लिखा है किसी function के अंदर नहीं लिखा तो यह जो x है यह global variable है यानि यह कोई भी function इसके देख changes करना चाहे कर सकता है ठीक है अब आपने कहा compute x, compute function call करो और साथ में x को ले जाओ ठीक है, x जाके इसको alert होगा तो x की value की 10 ठीक है, अब आप इसके इसे changes कर रहे हो मैं फिर से बोलता हूँ किया आपने इदर कोई global x या कोई ऐसा keyword यूज किया, नहीं तो यानि आप यह जो function के अंदर कुछ भी changes करोगे x में, x की value 10 उच गिया 10 प्लस 5 यानि x उच गिया पंदरा value of x in function is 15, यह 15 करकर display करतेगा, अब जब आप पर जाओके main function में, क्या वो changes जो उस variable x पे इस function ने किये थे क्या वो changes main में दिखेंगे नहीं, देखो क्या हुआ आपने variable को भेजा एक function में और function के ने कुछ changes किये, ठीके, तो वो changes भार आने पर वो नहीं दिखेंगे, अगर मैं चाहिँ कि यह variable पे जो changes में ने किये, इस function में changes कि वो भार भी main function दिखें, तब को global keyword का use करना पड़ेगा, ठीके तो फिलाल, मैं ही कहना चाहता हूँ यह जो variable x है, इसके impact इसी function केंदा locally ही हो रहेंगे, जैसे आप बहार आ होगे, इसकी changes lost हो जाएंगे और जब आप इदर डिस्पर करोगे, value of x is still, 10 ही डिस्पर करेगा, इसको मैं copy कर रहा हूँ और spreader में गया, यह paste कर दिखेंगे, ठीक, आप मैं कर रहा हूँ, आप बहुत से देखेंगे, value of x in function is 15, क्योंकि यह 10 गया, इदर, आपने global keyword नहीं लगाया, तो यह local ही माना जाएगा variable यानि जो भी changes आप कर रहे हो, इस function तक ही सिम लेते हैं, value of x in function is 15, क्योंकि आपने 5 add किया जैसे आप return, अगर return नहीं भी लिखते हैं, तो भी by default return 1 ही माना जाता है, ठीक है control आपर यहाँ आएगा, main function में, value of x is still 10 ठीक है, इस दे global value उठा ली, ठीक है